हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? आप सबको बसंत पंचमी की ढेर सारी बधाई। जैसा कि फ्रेंड्स आप जानते हैं कि माघ मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि के दिन बसंत पंचमी का त्यौहार मनाया जाता है। इस दिन से भारत में बसंत ऋतु का आरंभ हो जाता है। आज फ्रेंड्स मैं आपको बसंत पंचमी से संबंधित पूरी जानकारी दूंगी कि ये 2021 में कब है, कौन से दिन है, तिथि, शुभ मुहूर्त, पूजा विधि कैसी है इसकी, किस तरह से हमें पूजा करनी चाहिए और इसकी कथा क्या है और क्यों सरस्वती माता की के पूजा के दिन हम पीले वस्त्र धारण करते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए आप मेरे इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो आप प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और साइड में जो आइकॉन बेल है उसको दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आइए फ्रेंड्स हम शुरू करते हैं। बसंत पंचमी के दिन विद्या की देवी माँ सरस्वती की पूजा आराधना करने का विधान है। ये पूजा पूर्वी भारत, पश्चिम उत्तरी बांग्लादेश, नेपाल और कई राष्ट्रों में बड़े धूमधाम और उल्लास से मनाई जाती है। प्राचीन काल, प्राचीन भारत में और नेपाल में पूरे साल को जिन छह मौसमों में बांटा जाता था उसमें बसंत लोगों का सबसे मनचाहा मौसम था। जब फूलों पर बहार आ जाती है, खेतों में सरसों के फूल खिल जाते हैं तो ऐसा लगता है मानो सोना चमक रहा है। जौ और गेहूं की बालियां खिलने लगती हैं, आमों के पेड़ों पर बौर या मांजर आ जाता है, हर तरफ रंग बिरंगी तितलियां मंडराने लगती हैं। बसंत ऋतु का स्वागत करने के लिए माघ महीने के पांचवें दिन एक बड़ा जश्न मनाया जाता है जिसमें विष्णु भगवान और कामदेव की पूजा होती है। शास्त्रों में बसंत पंचमी को ऋषि पंचमी के नाम से भी बुलाया गया है। बसंत पंचमी की पूजा सूर्योदय के बाद और दिन के मध्य भाग से पहले की जाती है। इस समय को पूर्वाह्न कहा जाता है और इस दिन पीले वस्त्र धारण करना बहुत शुभ माना जाता है। तो दोस्तों अब हम बताते हैं कि 2021 में बसंत पंचमी का पर्व कब है। तो साल 2021 में बसंत पंचमी का पर्व 16 फरवरी मंगलवार के दिन मनाया जाएगा। पंचमी तिथि का आरंभ होगा 16 फरवरी मंगलवार के दिन को प्रातः काल तीन बजकर छत्तीस मिनट पर, जबकि पंचमी तिथि का समापन 17 फरवरी बुधवार के दिन प्रातःकाल पाँच बजकर छियालीस मिनट पर। साल 2021 में सरस्वती पूजा का शुभ मुहूर्त सुबह छः बजकर उनसठ मिनट से दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट तक का है। लगभग ये अवधि पाँच घंटे सैंतीस मिनट तक रहेगी।
बसंत पंचमी पर कैसे करें माँ सरस्वती की पूजा? माता सरस्वती को ज्ञान, संगीत और कला की देवी माना जाता है। बसंत पंचमी के दिन देवी माता सरस्वती की पूजा करने का विधान है। इस दिन स्कूल और शिक्षक संस्थाओं में माँ सरस्वती की पूजा के साथ साथ घरों में भी पूजा की जाती है। बसंत पंचमी के दिन प्रातःकाल स्नान के बाद माँ सरस्वती की प्रतिभा या फोटो को पूजा स्थल पर स्थापित करें। कलश स्थापित करके सबसे पहले गणेश भगवान का नाम लेकर पूजा करें। सरस्वती माता की पूजा करते समय सबसे पहले उन्हें आह्वान, उन्हें आचमन और स्नान कराएं। उन्हें पीले रंग के वस्त्र पहनाएं और उन पर पीले फूल चढ़ाएं। उन्हें पीले रंग के आभूषणों से सजाएं। माता के चरणों में गुलाल अर्पित करें। सरस्वती माँ पर पीले फल या फिर मौसमी फलों के साथ साथ बूंदी चढ़ाएं। माता को मालपुए और खीर का भोग लगाएं। चूँकि सरस्वती माता ज्ञान और वीणा की देवी हैं, अतः पूजा के समय पुस्तकें या फिर वाद्य यंत्रों की भी पूजन की जा की जाती है। बसंत पंचमी के दिन बच्चे को अक्षर अभ्यास कराया जाता है। अक्षर अभ्यास से भी मतलब है कि विद्या अध्ययन आरंभ करने से पहले बच्चे के हाथ से अक्षर लिखना आरंभ करना। इसके लिए माता पिता अपने बच्चे को गोद में लेकर बैठ बैठे, बच्चे के हाथ से गणेश जी भगवान पर फूल चढ़वाएं और फिर अनार की कलम या चांदी की कलम से एम, श्री या ओम लिखे। इसके बाद सरस्वती माता की पूजा करें। ऐसा कहा जाता है कि ऐसा करने से बच्चे की बुद्धि तीव्र होगी। बसंत पंचमी के दिन छः महीने के बच्चे को पहली बार अन्न खिलाया जाता है, जिसे अन्न प्राशन संस्कार कहते हैं। इस दिन छोटे बच्चे नए कपड़े पहनाकर चौकी पर लाल कपड़ा बिछाकर उस पर बच्चे को बैठाकर माता सरस्वती की आराधना करके चांदी की चम्मच से खीर खिलाएं। बच्चे की जीभ पर ओम, एम या श्री लिखें। इन मंत्रों से पूरी होगी मनोकामना। इस मंत्र का जाप करके आप सरस्वती माता का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। इस दिन पीले चावल या पीले रंग का भोजन किया जाता है। बंगाल में इस दिन पीले रंग की खिचड़ी खाई जाती है। बसंत पंचमी के दिन कुछ लोग कामदेव जी की पूजा भी करते हैं। पुराने ज़माने में राजा हाथी पर बैठकर नगर का भ्रमण करते हुए देवालय या मंदिर पहुंचकर कामदेव जी भगवान की पूजा करते थे। वैसे भी बसंत ऋतु में मौसम सुहावना हो जाता है और ऐसा कहा जाता है कि कामदेव मौसम की ओर रुमानी कर देते हैं। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार बसंत कामदेव के मित्र हैं, इसलिए कामदेव का धनुष फूलों का बना हुआ है।
जब कामदेव कमान से तीर छोड़ते हैं तो उसकी आवाज़ नहीं होती। इनके बाणों का कोई कवच नहीं है। बसंत ऋतु को प्रेम उल्लास की ऋतु माना जाता है। इसमें फूलों के बाणों को खाकर दिल दिल प्रेम से सरोवर हो जाता है। इन कारणों से बसंत पंचमी के दिन कामदेव और उनकी पत्नी रति की पूजा की जाती है। बसंत पंचमी के दिन पीला रंग क्यों खास होता है? बसंत पंचमी के दिन माँ सरस्वती की पूजा करने वाले भक्त भी इस दिन पीले रंग के कपड़े धारण करते हैं। इस दिन पीला रंग पहनने शुभ माना जाता है। इसके दो कारण हैं। पहला, बसंत ऋतु को ऋतुओं का राजा मान कहा गया है, क्योंकि कड़ाके की ठंड खत्म होकर मौसम सुहाना होने लगता है। हर तरफ पेड़ पौधे पर नई पत्तियाँ, फूल कलियाँ खिलने लग जाती हैं। गाँव में इस मौसम में सरसों के फूल के कारण धरती पीली नजर आती है। पीली धरती को ध्यान में रखकर लोग बसंत पंचमी का स्वागत पीले वस्त्र पहनकर करते हैं। दूसरी दूसरी मान्यता के अनुसार बसंत पंचमी के दिन सूर्य उत्तरायण होता है, जिसका पीली किरणें इस बात की ओर इशारा करती है कि हमें सूर्य की तरह गंभीर और प्रखर बनना चाहिए। बसंत पंचमी के दिन पीला प्रसाद और पीली खिचड़ी भी बनती है। इन्हीं दो वजह से बसंत पंचमी के दिन पीले रंग का महत्व रहता है। बसंत पंचमी की कथा। सृष्टि की रचना के समय ब्रह्मा ने जीव जंतुओं और मनुष्य योनि की रचना की, लेकिन उन्हें लगा कि कुछ कमी रह गई है, जिसके कारण चारों ओर सन्नाटा छाया रहता है। तब ब्रह्मा जी ने इस समस्या के निवारण के लिए जल छिड़ककर श्री भगवान विष्णु का स्मरण करना आरंभ किया। ब्रह्मा जी की स्तुति सुनकर तुरंत ही विष्णु भगवान उनके सामने प्रकट हुए और उनकी समस्या जानने का आदि शक्ति माता दुर्गा का आह्वान किया। विष्णु जी के द्वारा याद करने के कारण माता दुर्गा तुरंत ही प्रकट हुई। तब ब्रह्मा तथा विष्णु जी ने उन्हें इस संकट को दूर करने का निवेदन किया। ब्रह्मा जी तथा विष्णु भगवान की बात सुनकर माता दुर्गा के शरीर से एक श्वेत रंग का तेज प्रकट हुआ, जो एक दिव्य नारी के रूप में बदल गया। उस स्त्री के एक हाथ में वीणा, दूसरे हाथ वर मुद्रा में था, बाकी दोनों हाथों में पुस्तक और माला थी। ब्रह्मा ने देवी से वीणा बजाने का अनुरोध किया। जैसे ही देवी माँ ने वीणा का मधुर नाद किया, संसार के सभी जीव जंतुओं को वीणा मिल गई।
जलधारा कोलाहल करने लगी, हवा सरसराहट कर बहने लगी। तब ब्रह्मा ने उस देवी को वीणा की देवी सरस्वती कहा। सरस्वती को भगवती, शारदा, बागेश्वरी, वीणा वंदनी और बाग देवी जैसे समस्त नामों से पूजा जाता है। फिर आदि शक्ति भगवती दुर्गा ने ब्रह्मा जी से कहा कि मेरे तेज से उत्पन्न हुई ये देवी सरस्वती आपकी पत्नी बनेगी। जैसे लक्ष्मी श्री विष्णु जी की अर्धांगिनी है, पार्वती महादेव शिवजी की शक्ति है, उसी प्रकार ये सरस्वती देवी ही आपकी शक्ति होंगी। ऐसा कहकर माता दुर्गा सब देवताओं को देखते अंतर्ध्यान हो गई। इसके बाद सभी देवता षष्ठी के संचालन में लग गए। दोस्तों, अगर आप ऐसी ही इंटरेस्टिंग जानकारियाँ और भी जानना चाहते हैं तो कृपया करके इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।